हेलो एवरीबन वेलकम टू मैं चैनल रामभक हनवान जी आज भी कहते हैं जीवीत हैं और इस पित्फेपर हैं क्योंकि उन्हें अमर्ता का वर्दान दिया गया था किसने दिया था कैसे वो अमर बने आज मैं आपको अपने वीडियो में बताऊंगी मेरे वीडियो पसंद आय है तो लाइक कीजिएगा और वीडियो के अंत में मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा क्रिता यूग में श्री राम जी के साथ जब जब राम जी का नाम आता है हनमान जी का भी नाम आता है क्योंकि वो राम भक्त कहलाते हैं और उन्होंने कारे भी ऐसा किया अंगा आता है यूंका नाम हमेशा के लिए क्यों जुड़ गया और लोग हमेशा उन्हें याद करते हैंव ला अ कि त्रीता युग में उन्हें बरदान मिल गया था ये अश्रवात मिल गया था तो और यो सदे वाम रहेंगी कभी उनकी मौत होगी ही नहीं एक बार जब वह सिता के पास पौंचे, अशोग वाठिका में श्री राम का संदेश लेकर जहाँ पर की रावण ने सिता को अशोग वाठिका में शिताहरन के बाद उन्हें रखा था वहाँ पर श्री राम का आदेश पाकर और श्री राम के मैसेज को लेकर संदेश को लेकर रामभग थनुमान सिता मईया के पास पहुँचे और उन्हें उनका संदेश दिया जैसे ही राम जी का संदेश बेचैन सिता मईया को मिला वो बहुत अधिक खुश हुई रामभग थनुमान पर और उन्हें उसी प्रसंदता में ये आशिर्वात दिया कि हे हनुमान तुम सदेव अमर रहोगे कभी भी तुम्हारी नित्यू नहीं होगी आज मैं बहुत प्रसंद्न हूँ और तुम्हें अमर्ता का भरदान देती हूँ कहते हैं सीता जी की सीता जी का ये आशिरवात पाकर ही उनके मुख से लिखले वचन के कारण ही और उनके आशिरवात के कारण ही पवन पुत्र हनुमान रामभगत हनुमान आज भी कल्यूग में अमर और सदेव अमर रहेंगे thank you very much for watching my video